प्रियाग राज में प्रगति शील समाजबादी पार्ठी लोहिया के राश्री अध्यक शिप्पाल सिंग यादफ के आवाहन पर मुलायम सिंग यादफ के जनम दिन को एकता दिवस की रूपने मनाया गया पही केक काटकर कारिकरताओं द्वारा जनम दिन मनाया गया कारिकरताओं द्वारा विभन ने जगाहों पर सांस्कृतिक कारिकरम कायोजन किया गया अस्पतालों में फल फ्रूट वित्रण किये गए लेप्रोशी मिशन अस्पटाल नैनी में भरती मरीजों को फल वित्रत किये गए पहीं, गुलाव, रसूल के नेतरतों में केरलाबाद के लेप्रोशी मिशन में भी फल वित्रत किये गए उसके बाद शाम 6 बजे डॉक्टर नूर आलम के रिवास पर स्वांस्कृतिक कारिग्रम और कभी समेला नायुजित किया गया गरुट में आलम समेला नहीं हुटार संनीत रॉटे बियां तो उनके रहे है तो उडिक से राट कर डॉट समय बाहर जागा लो जल कम्साना विकषा मानि स्पाल सिंग यदो जी की आवाहन पी, मानि मुलाइम सिंग यदो जी की जनम दिन को एकता दिवस के रूप में मनाये गया आज कारकरता हो में, पदाधिकारियों में बहुत जादो जो सकilde रोस ता पार्टी के तमाम पदादिकारी कारकरता साथ मिलकर की अस्पतालों में जा करके भरती हुए मरीजों को फल बित्रण करने का काम किये इसी कड़ी में लेपरासी अस्पताल नैनी में जो मरीज भरती थे और साथ में करेलावाग लेपरासी संस्थान में जो भी मरीद थे उनको जाकर के फल बित्रण का काम किया गया वहाँ लोग बहुत जादा खुश से उसके बाद मेरे निवास पे एक गोश्टी का आयोजन किया गया जिसमें माननी मुलाइम सिंग यादो जी के बेक्टित के बारे में बिस्तिर चर्चाएं हुई इसमें मुख रूप से भाग लेने वालों में गुलाम रसूल साब, स्विववरन यादो, संसाद हमद, मल्लू यादो, मुहमद आरिफ सिद्धीकी, परवीन बेगम, तवस्सुम, राम परकास पाल, केके उपाध्या, ररजेश सिंग, आत मुझूद थे साथ में हर कारकरम के एक समापती होने से पहले माननी मुलाइम सिंग यादो जी के तरिखाव होने की कामदा की गई आज आप लोग उन्हों क्या किया आज हम लोग माननी रास्टी अध्धस इपाल जी के आदेश अनुसार उनके बड़े भाई माननी मुलाइम सिंग यादो जी का जनमदिद मनाया गया एकता दिवस के रूप में कहां कहां गये थे नैनी गये थे कुछ मरीजों को फल्फरूड भी बाटा गया और वहां से आने के बात करैला बाग गये वहां पे कुछ मरीजों को फल्फरूड बाटा गया आपके नाम कहा है हमारा नाम गुलाम रसूल है परदेश कारकरणी सदस है और हमारे साथ साथ हमार पदधिकारी भी महजूद थे कौन कौन था डाक्टर नूरारम थे शुबरन यादो थे और मल्लू भाई थे काफी पदधिकारी वहाँ पे महजूद थे